गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, आदाब और हम सभी का आपके अपने परिवार, आपके अपने यूट्यूब चैनल या डॉट amitesh क्लासेस में स्वागत करते हैं। तो ये आपकी जो कक्षाएँ हैं, विशेष करके आज कक्षा नंबर दो है और इतिहास की कक्षा थी जिसका भाग दूसरा लेकर आए हैं। ये वन लाइनर टाइप के प्रश्न हैं जो आने वाली एक दिवसीय परीक्षाएँ जो सभी आपके वनडे एग्ज़ाम हैं उसके लिए विशेष करके महत्वपूर्ण हैं और ये आपको विश्वास दिलाते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम्स में कहीं ना कहीं आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो सबसे पहली बात, एक मोटिवेशनल बात आप सबसे शेयर करना चाहते हैं, निंदा से घबरा कर अपने लक्ष्य को ना छोड़ दें, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। ऐसा विश्वास और आशा करना चाहिए, उसी को लेकर के ये बात कही गई है। फिर इसके बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो जैसे हम बात कर रहे हैं कि आपको तो आपका सभी बातों को लेते हुए हम कक्षा आज की शुरुआत करते हैं। तो यह प्राचीन भारतीय इतिहास की कक्षा थी जिसको लेकर के आपकी क्लास स्टार्ट हुई है। जैसे सबसे पहला प्रश्न जो आपका परीक्षा में पूछा गया था, हड़प्पा एंड मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो इसके प्रभारी थे सन जॉन मार्शल थे। फिर इसके बाद वन लाइनर प्रश्न है, किस पशु की आकृति जो मोहर पर मिलती है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी या मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? ये बैल से ज्ञात होता है। इसके बाद अगला वन लाइनर प्रश्न है कि हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? ये उचित समतावादी थे। कौन? जो हड़प्पा लोगों की सामाजिक पद्धति थी। फिर इसके बाद प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेतों का साक्ष्य कहाँ से मिला? तो ये आपका जो मिला, जो हल से जोते गए साथ, ये भी आपका लगभग जो मिला हुआ था ये तो कालीबंगा से मिला था। कालीबंगा जिसमें ईंटों का अलंकरण भी मिलता है जो कि आपका राजस्थान में मिलता है। कालीबंगा का अर्थ होता है काली चूड़ियाँ। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? सिंध प्रांत, जो कहाँ पड़ता है आपका? सिंध जो प्रांत आपका पड़ता है वो आपका पाकिस्तान में पड़ता है। सिंधु सभ्यता ने बृहत स्नानागार कहाँ पाया गया? मोहनजोदड़ो में, जिसको सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति हुई? लोहा नहीं पाया गया।
ठीक, इसके बाद अगला प्रश्न है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए? गाय के अवशेष अब तक इस सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए। स्वतंत्रोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा कालीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई? गुजरात में हुई थी। स्वतंत्रता के प्राप्त भी आप देख लो तो जो है गुजरात के अंदर जो है लोथल एक प्रमुख स्थान है, जहाँ पे आपको प्राचीन साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा सभ्यता। किस हड़प्पा कालीन स्थल से नृत्य करने वाली स्त्री की कांसी की प्रतिमा मिली है? मोहनजोदड़ो से। हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? लोहा से इनसे कोई कोई भी परिचय नहीं था। किसी, किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल समाधान का साक्ष्य मिला? लोथल, जो कि गुजरात में एक प्रमुख बंदरगाह था, वहाँ से आपके युगल समाधान के साक्ष्य मिले हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्राचीन भारतीय इतिहास की क्लास थी, जो विशेष करके सभी एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इसी तरह से आप अपना सहयोग और प्यार बनाए रखें, लगातार एक कंटिन्यूटी के साथ पढ़ाई करते रहिए। ये आशा और विश्वास करते हुए कि एक ना एक दिन हमको सफलता जरूर मिलेगी, क्योंकि हमारी जो तैयारी है वो सही दिशा में कंफर्म वन हंड्रेड परसेंट। ठीक है, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।